नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत PIO द्वारा सूचना आयोग को भी किस प्रकार गुमराह किया जाता है, भ्रमित किया जाता है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, आज जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो सब्सक्राइब अवश्य कर लें तथा बेल आइकन के दबा लें, जिससे हर तरह के इस वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को शीघ्र मिलता रहे तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे तथा एक लाइक कर देंगे। तो चलिए आज हम लोग जानेंगे कि सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 का अनुपालन न कर PIO द्वारा सूचना आयोग को किस प्रकार गुमराह किया गया है। <clears throat> देखिए, आप लोग यहाँ मैंने प्रपत्र को द्वारा जिलाधिकारी कार्यालय मधेपुरा से एक सूचना की मांग की गई थी। यह बिहार राज्य अंतर्गत मधेपुरा जिला का मामला है। मैंने DCLR उदा सुजन की शिकायत जिलाधिकारी मधेपुरा से की थी, जिसके संबंध में ही मैंने जांच रिपोर्ट की मांग की थी सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत। तो आप लोग देख रहे हैं, यह प्रपत्र का है, यह नाम पता है। मैंने यह बीस दो दो हज़ार इक्कीस को ही किया था। अब आप लोग लगातार इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखेंगे, जिससे आप लोगों को भी ठीक-ठीक समझ में आ जाए कि PIO अब सूचना आयोग को भी किस प्रकार गुमराह करते हैं। यदि आप लोगों के इधर भी, आप लोगों के साथ भी इस प्रकार की घटना होती है या गुमराह किया जाता है तो आप लोग भी इसकी शिकायत अवश्य करेंगे। तो मैंने जब जिलाधिकारी कार्यालय से rti द्वारा जांच रिपोर्ट की मांग की तो उन्होंने एडीएम के माध्यम से मुझे यह सूचना दी गई। आप लोग मैं देखें, यह अपर समाहर्ता मधेपुरा द्वारा है। इसमें मैं आप लोगों को संक्षेप में कुछ पंक्तियाँ सुनाकर बताना चाहता हूँ। इसमें बताया गया था कि उल्लेखित करना है कि आपके आपसे प्राप्त आवेदन पत्र में अंकित विषयक मामले में अनुमंडल पदाधिकारी उदा किशनगंज से जांच उपरांत नियमानुसार आवश्यक कार्रवाई करने हेतु इस कार्यालय के आदेश पत्रांक इतना दिनांक इतना के द्वारा निर्देशित किया गया था। अनुमंडल पदाधिकारी उदा किशनगंज द्वारा अनुपालन प्रतिवेदन और प्राप्त है। अब आप लोग भी ध्यान दें कि एक एडीएम का आदेश को अनुमंडल पदाधिकारी भी नहीं मानते हैं सौ समय।
अब इसकी सूचना मुझे दी गई। अब अनुमंडल कार्यालय को जिस पत्रांक दिनांक से भेजा गया था, उसकी भी रिपोर्ट एडीएम द्वारा मुझे दी गई थी, यह आप लोग देख लें। लेकिन अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा भी ससमय कोई कार्रवाई नहीं की गई थी। इस मामले को जब मैंने सूचना आयोग में ले गया द्वितीय अपील में, तो सूचना आयोग में भी PIO द्वारा सूचना आयोग को भी भ्रमित किया गया। आप लोग पहले ही जान चुके हैं कि मैंने जिलाधिकारी को DCLR उदाकिशुनगंज की शिकायत किया था, लेकिन उसकी रिपोर्ट अनुमंडल पदाधिकारी को देनी थी, तो वो सूचना आयोग में अनुमंडल पदाधिकारी ने अपनी जांच रिपोर्ट नहीं दी। वहाँ खुद देखें कि लोक सूचना पदाधिकारी सह भूमि सुधार उप समाहर्ता DCLR द्वारा ही जांच प्रतिवेदन मनगढ़ंत भ्रमित किए हुए झूठा रिपोर्ट बनाकर सूचना आयोग को भी गुमराह किया गया है तथा मुझे भी गुमराह कर परेशान किया गया। आप लोग देख लें, यह लोक सूचना पदाधिकारी सह भूमि सुधार उपसमाहर्ता उदाकिशुनगंज का ही जांच रिपोर्ट है। इस संबंध में मैं कहना चाहता हूं कि मैंने जिसकी शिकायत की थी वो अपने ही शिकायत का जांच प्रतिवेदन खुद भेज दिए। कहाँ? तो राज्य सूचना आयोग, और राज्य सूचना आयोग के द्वारा मुझे यह प्रतिवेदन भेजा गया। हालांकि इस सुनवाई में मैं ऑनलाइन वर्चुअल कोर्ट में उपस्थित था, लेकिन लिंक के गड़बड़ी या सूचना आयोग में किसी गड़बड़ी के कारण मुझे अनुपस्थित दर्शा दिया गया और लोक सूचना पदाधिकारी सूचना आयोग को भ्रमित कर झूठा रिपोर्ट भेज दिए हैं। अब इसकी शिकायत धारा 18 के तहत पुनः सूचना आयोग में की जाएगी। यदि आप लोगों के साथ भी इस प्रकार की घटना होती है, इस प्रकार आप लोगों को भी गुमराह किया जाता है, तो आप लोग भी इसकी शिकायत मुख्य सूचना आयुक्त से अवश्य करेंगे। जय हिंद।